नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज चर्चा की जाएगी भारत के भूगोल भाग चार, धरातली स्वरूप और अपवाह से जो प्रश्न पूछे गए हैं, ये वो प्रश्नों की सीरीज है जहां से प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं और कई परीक्षाओं में पूछे गए हैं। जैसे कि अगर आप इसके भाग एक, दो, तीन को देख चुके हैं तो वहाँ से अनेक ऐसे प्रश्न हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं, रिपीट हुए हैं और आगे भी आप देखेंगे कि ऐसे अनेक प्रश्न हैं जो बार बार परीक्षाओं में आए हैं और साथ में व्याख्या है दोस्तों जो आपके आने वाले परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रिवाइज सीरीज हो सकती है और आपके तैयारी को जांचने का एक अवसर है यहाँ पर। आइए देखते हैं, चर्चा करें निम्नलिखित में कौन सी नदी भ्रंश घाटी से बहता है। भ्रंश घाटी से दोस्तों नर्मदा एवं ताप्ती नदी बहती है। यहाँ पर ऑप्शन में नर्मदा नदी है। नर्मदा नदी भ्रंश घाटी से प्रभावित प्रवाहित होती है। भ्रंश घाटी से नर्मदा घाटी प्रभावित होती है। इसका उद्गम मैकाल पर्वतीय क्षेत्र में अवस्थित अमरकंटक चोटी से हुई है। मैकाल पर्वत श्रेणी में अमरकंटक की चोटी से। प्रश्न पूछा जाएगा कि नर्मदा का उद्गम कहाँ से है? अमरकंटक चोटी के समीप से है। इस नदी के अपवाह क्षेत्र लगभग सत्ताईस प्रतिशत भाग मध्य प्रदेश में, एक दशमलव पाँच प्रतिशत भाग महाराष्ट्र में और ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत भाग गुजरात में पड़ता है। नर्मदा नदी अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। आगे चर्चा करें हम प्रश्न नंबर एक सौ तिरसठ। दोस्तों एक सौ बासठ प्रश्नों पर हम चर्चा कर चुके हैं। देखें कि ये प्रश्न क्या है। भारत में नहर सिंचित क्षेत्रों के कृत्रिम भूमि का लवणीय भूमि में बदलने का मुख्य कारण है। भारत की जो सिंचित क्षेत्र है वो कृषि भूमि व लवणीय भूमि में क्यों बदल रही है, इसके लिए कारण बताना है। उर्वरक पशुचारण, उर्वरक का अत्यधिक उपयोग, अत्यधिक सिंचाई या गहन कृषि। इसका जो मुख्य कारण है वह है अत्यधिक सिंचाई। भारत में सिंचित क्षेत्रों में कृषि भूमि का लवणीय भूमि में बदलने का मुख्य कारण अत्यधिक सिंचाई है। भारत में सिंचाई का सबसे बड़े महत्वपूर्ण साधन नहरें हैं। भारत में जितनी भूमि सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है उसका 40 प्रतिशत भाग लगभग नहरों द्वारा सींचा जाता है। ये प्रश्न देखिए आप एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में आया हुआ है।
अगला प्रश्न देखें कि शीतकाल में भारत में शीत लहरें चलती हैं। बिल्कुल शीतकाल में शीत लहरें चलती हैं भारत में। शीत ऋतु में हिमालय में पछु पछुआ अवदाबों के कारण भारी हिमपात होता है। बिल्कुल होता है दोस्तों। कथन और कारण दोनों यहाँ पर सही हैं और जो कथन है उसकी व्याख्या आपका कारण कर रहा है, इसका ऑप्शन सी सही है कि ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है। शीतकाल में उत्तरी भारत में शीत लहरें चलती हैं, जिसके कारण शीत ऋतु में हिमालय में पछुआ पछुआ अवदाबों के कारण भारी हिमपात होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों के परीक्षण कथनों के परीक्षण करते हुए दिए गए कूट का कूट से उत्तर चुनिए। सही उत्तर आपको चुनना है। यहाँ पर देखें, पहला ऑप्शन है रिहंद बाँध सोन नदी की सहायक नदी पर बना है। हीराकुंड बाँध महानदी पर है। तुंगभद्रा परियोजना आंध्र प्रदेश एवं कर्नाटक का संयुक्त क्षेत्र है, जबकि कोसी बिहार का शोक कहा जाता है। यहाँ पर देखें दोस्तों, रिहंद बाँध सोन नदी की सहायक नदी है, रिहंद नदी उस पर बना है, ये ऑप्शन सही है। जबकि हीराकुंड बाँध महानदी पर है, बिल्कुल सही है। हीराकुंड बाँध महानदी पर उड़ीसा राज्य में स्थित है। और ऑप्शन सी है तुंगभद्रा परियोजना मध्य प्रदेश एवं कर्नाटक का संयुक्त प्रक्रम है, ये भी सही है। जबकि ऑप्शन डी गलत है, कोसी नहीं कोसी नदी बिहार का शोक कहलाती है। अगर कोसी नदी आया होता तो ये बिहार का शोक कहलाती, यहाँ पर कोसी दे दिया, इसीलिए ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, क्योंकि तीन ऑप्शन इसके सही थे और एक कथन असत्य था और आपको उसमें जाँच करनी थी कि कौन सा कथन गलत है। अगस्त मलाई जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र भारत के निम्न में से किस राज्य में स्थित है? अगस्त मलाई जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र अगस्त मलाई भारत के केरल राज्य में स्थित है। अगस्त मलाई जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र केरल में है। अगस्त मलाई जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र भारत के केरल राज्य में है। अन्नामलाई पर्वत के दक्षिण में कार्डमम पहाड़ियों का विस्तार है, जिसकी सर्वोच्च चोटी अगस्तमलाई है। कार्डमम की सर्व सर्वोच्च चोटी अगस्तमलाई है। निम्नलिखित अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी अवध मैदान का प्रमुख नदी है। कौन सी अवध मैदान की प्रमुख नदी है? यमुना नदी, घाघरा नदी, गंडक नदी या सोन नदी? घाघरा नदी अवध मैदान की प्रमुख नदी है। आइए व्याख्या देखें। अवध मैदान की प्रमुख नदी घाघरा नदी है। गंगा मैदान का विस्तार उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल राज्य में हुआ है। गंगा नदी के उत्तर का मैदान को दो भागों में विभाजित किया जाता है, पश्चिमी भाग रुहेलखंड और पूर्वी भाग अवध का मैदान, जहाँ पर घाघरा नदी प्रवाहित होती है या वहाँ की प्रमुख नदी घाघरा नदी है। उत्तर के विशाल विशाल मैदान का जो अवध क्षेत्र है उसका उसकी जो प्रमुख नदी है वह घाघरा नदी है। निम्नलिखित अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा हॉट स्पॉट पश्चिमी घाट में नहीं है? अन्नामलाई की पहाड़ियाँ अभी हमने देखा था, दक्षिण में है, पश्चिम में है। नीलगिरी की पहाड़ियाँ भी दक्षिण में है। सुंदरवन दोस्तों ये बंगाल और बांग्लादेश के क्षेत्र में फैला है। साइलेंट घाटी केरल में है, इसलिए हम कह सकते हैं कि सुंदरवन पश्चिमी घाट में नहीं है। आइए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। प्रश्न नंबर एक सौ उनसत्तर, नाथुला दर्रा अवस्थित है, कहाँ स्थित है? नाथुला दर्रा सिक्किम में अवस्थित है। नाथुला दर्रा भारत चीन युद्ध युद्ध में सामरिक महत्व के कारण चर्चित रहा। यह दर्रा सिक्किम राज्य के डो, डोकिया श्रेणी में स्थित है, जहां पर डोकलाम विवाद भी चर्चा में रहा था। यह उन्नीस सौ बासठ से बंद पड़ा है। ये भारत चीन 2006 में इस पर व्यापार क्षेत्र खोलने के लिए राजी हो गए थे और व्यापार यहाँ से शुरू किया गया, लेकिन दार्जिलिंग तथा चुम्बी घाटी से होकर यह तिब्बत जाने का प्रशस्त मार्ग है। चुम्बी नदी इसी दर्रे में बहती है। सिक्किम राज्य जेलेपला दर्रा में स्थित है। जम्मू कश्मीर राज्य के चांगला चांगला काराकोरम दर्रा, बुर्जिल दर्रा तथा पीर पंजाल दर्रा अवस्थित है। आगे देखें प्रश्न नंबर 170 कि निम्नलिखित युग्म में कौन सुमेलित नहीं है। पहला ऑप्शन है इसका ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ अड़सठ कोयना में भूकंप आया था और भूकंप की तिथि और भारत की अवस्थिति मतलब वहाँ कहाँ पर भूकंप आया था। 20 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे उत्तरकाशी में, 26 जनवरी 2001 में भुंज में, और जो ऑप्शन डी है 18 सितंबर 2011 मंगन में ये भूकंप नहीं आया था, इसलिए यहाँ पर ये सुमेलित नहीं है। महाराष्ट्र में कोयना बाँध के निकटवर्ती क्षेत्र में 11 दिसंबर उन्नीस सौ अड़सठ के भूकंप आया था, को भूकंप आया था, जिसकी तीव्रता रिक्टर स्केल पर चार दशमलव आठ मापी गई है। 26 जनवरी 2001 गणतंत्र दिवस के दिन, बावनवें गणतंत्र दिवस के दिन आठ बजकर छियालीस मिनट लगभग नौ बजे इसका केंद्र भारत के गुजरात के कच्छ ज़िले में भोचा ताकुला चावीरा चावीरा गाँव के लगभग नौ किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में था। इस भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर सात दशमलव सात आंकी गई। अगला प्रश्न देखें, निम्नलिखित में कौन सा भारत के सबसे पूर्व में अवस्थित है? नीलगिरी की पहाड़ियाँ, मैकाल की पहाड़ियाँ, सतमाला पहाड़ियाँ, महादेव पहाड़ियाँ। मैकाल की पहाड़ियाँ प्रश्न के अनुसार सबसे पूर्व में अवस्थित है। मैकाल सतपुड़ा श्रेणी का ही पूर्वी भाग है। यह मध्य प्रदेश में शहडोल, मांडला, छत्तीसगढ़, बिलासपुर ज़िले तक विस्तृत है। इसकी सबसे ऊँची चोटी अमरकंटक है, जहाँ से हमने देखा था नर्मदा, सोन एवं बेनगंगा नदियाँ निकलती है। प्रश्न पूछे जाते हैं कि अमरकंटक से निकलने वाली तीन नदियाँ, ऑप्शन एक ही साथ दिए रहते हैं, नर्मदा, सोन, बेनगंगा या तीन तीन करके और भी। यहाँ पर कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मैकाल श्रेणी में ही अवस्थित है। प्रश्न, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मैकाल पर्वत पर स्थित है। आइए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। प्रश्न एक सौ बहत्तर, निम्नलिखित नदियाँ नदियाँ में, नदियों में कौन गोदावरी की सहायक नदी नहीं है? माजरा, प्राणहिता, पेनगंगा या माही। माही नदी गोदावरी की सहायक नदी नहीं है। गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है, जो महाराष्ट्र के कलसुबाई पर्वतीय क्षेत्र में अवस्थित त्रिबंगक त्रि त्र्यंबक त्र्यंबक पहाड़ी से निकलने के पश्चात महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश तथा पांडिचेरी से होकर प्रभावित होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये याद रखना है कि गोदावरी नदी भारत की मतलब दक्षिणी भारत की सबसे बड़ी नदी है, जबकि हमने देखा था कि नर्मदा नदी दक्षिणी भारत की अरब सागर में गिरने वाली सबसे बड़ी नदी है।
गोदावरी नदी क्या है? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है और नर्मदा नदी अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। दुधिना, प्राणहिता, इंद्रावती एवं सबरी बाएँ तट की सहायक नदियाँ हैं, जबकि मूला, प्रवरा, माजरा, मनेर, किनार सानी इसकी दाहिने तट की सहायक नदियाँ हैं। गोदावरी नदी पर राजमुंद्री के निकट एनी एनिकट बाँध बनाया गया है, जबकि इसकी सहायक गंगा बेनगंगा नदी महाराष्ट्र में गोसी खुर्द परियोजना चलाई गई है। इसकी सहायक मांजरा नदी निजाम सागर बाँध बनाया गया है। इसकी जो सहायक नदी है उस पर निजाम सागर बाँध बनाया गया है माजरा पर। अगला प्रश्न देखें, निम्नलिखित में कौन प्रायद्वीपीय भारत के सबसे बड़ी नदी है? अभी ये प्रश्न फिर से रिपीट हो गया। गोदावरी क्या है? दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है, जबकि कृष्णा प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है तथा भारत की तीसरे सबसे बड़ी नदी है, जो महाराष्ट्र के महाबलेश्वर चोटी के निकट से निकलने के पश्चात महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना एवं आंध्र प्रदेश से होकर प्रभावित होते हुए प्रवाहित होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इसकी सहायक नदियों में कोयना, जिस पर कोयना बाँध बना है, वरना पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, मालप्रभा, तुंगभद्रा, भीमा, डिंडी तथा मूसी हैं। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर, हिमालय की निम्नलिखित घाटियों में से किसमें शिपकिला दर्रा स्थित है? हुजा घाटी में, नुब्रा घाटी में, सतलज घाटी में या चुम्बी घाटी में? सतलज घाटी में क्या है? शिपकिला दर्रा अवस्थित है। शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश के जास्कर श्रेणी में स्थित है। यह शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। सतलज नदी इसी दर्रे के सहारे भारत में प्रवेश करती है। प्रश्न पूछ सकता है कि सतलज नदी भारत में किस दर्रे से होकर प्रवेश करती है, तो वह शिपकिला दर्रा से प्रवेश करती है। अगला प्रश्न देखें, निम्नलिखित युग्मों में कौन सम्मिलित है? Kilimanjaro Chile, Elburz Thailand, Aconcagua Canada, Mount Kina Kinabalu Malaysia. Option D इसमें सम्मिलित है। माउंट किना किंडालू मलेशिया में सबा में एक पहाड़ है। यह विश्व धरोहर की किनाबालू पार्क के रूप में संरक्षित है। किनाबालू बोर्नियो क्राकर रेंज की सबसे ऊँची चोटी है। किनाबालू बोर्नियो क्राकर रेंज की सबसे ऊँची चोटी है और मलय द्वीप समूह के साथ साथ मलेशिया में भी सबसे ऊँची चोटी है। एकांकागुआ अर्जेंटीना में अवस्थित है और एल्बुर्ज पर्वत ईरान में अवस्थित है। किलिमंजारो तंजानिया में अवस्थित सुसुप्त ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है। प्रश्न पूछ सकता है, निम्न में से कौन सुसुप्त ज्वालामुखी उदाहरण, सुसुप्त ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है? तो वह है किलिमंजारो। कहाँ है? तंजानिया में। निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है? उत्तराखंड 2000 में, अरुणाचल प्रदेश उन्नीस सौ अड़सठ में, महाराष्ट्र 1960 में, हरियाणा 1966 में। इसमें जो सुमेलित नहीं है वह है हरियाणा उन्नीस सौ अड़सठ में। आइए व्याख्या देखें। मुंबई पुनर्गठन अधिनियम 1960 के तहत बना था और तेरहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ द्वारा नागालैंड राज्य बना। अठारहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासठ द्वारा पंजाब विभाजित हुआ, हरियाणा नया राज्य बना उन्नीस सौ छियासठ में। और जबकि यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश जो उन्नीस सौ अड़सठ दिया गया है, यह ऑप्शन गलत दिया गया है, सुमेलित नहीं है। आइए अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। इसकी और व्याख्या देखें। पचपनवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ अड़सठ न सॉरी उन्नीस सौ छियासी अरुणाचल प्रदेश बना और छब्बीसवां संविधान संशोधन अधिनियम एक नवंबर 2000 से छत्तीसगढ़ बना। सत्ताईसवां संविधान संशोधन अधिनियम 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड बना। यह संविधान संशोधन आप देख सकते हैं दोस्तों, निश्चित तौर पर इस पर आप एक बार जरूर देखें। निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है? पलकोंडा पहाड़ियाँ आंध्र प्रदेश, जवादी पहाड़ियाँ महाराष्ट्र, कैमूर पहाड़ियाँ मध्य प्रदेश, राजगीर पहाड़ियाँ बिहार। ऑप्शन बी जवादी पहाड़ियाँ महाराष्ट्र ऑप्शन गलत है, सुमेलित नहीं है। आइए देखते हैं व्याख्या। जवादी पहाड़ियाँ पूर्वी घाट की प्रमुख पहाड़ियाँ हैं। पूर्वी घाट की प्रमुख पहाड़ियों का दक्षिण से उत्तर क्रम वरु वरुसनाद, सिरुमलई, पालनी, पंचामलई, सेवराय तथा जावादी। महानदी के दक्षिण उत्तर पूर्वी दिशा में दक्षिण पूर्व दिशा की ओर लगभग तेरह सौ किलोमीटर की लंबाई, तेरह सौ मीटर किलोमीटर की लंबाई पूर्वी घाट नीलगिरी पर्वत तक फैला हुआ है। आगे चर्चा करें प्रश्न नंबर एक सौ अठहत्तर पर।
सिंधु जल संधि 1960 के विनिमयन के अनुसार भारत सिंधु नदी के केवल डॉट डॉट प्रतिशत का पानी ले सकता है, 20 प्रतिशत पानी लेता है। सिंधु जल संधि 1960 विनिमय के अनुसार भारत सिंधु नदी का केवल 20 प्रतिशत पानी उपयोग करता है। सिंधु नदी जल समझौता भारत पाकिस्तान के मध्य हुआ था। उन्नीस एक सौ उनासी नंबर का प्रश्न है, मुंबई और पुणे में प्राप्त वर्षा की मात्रा में अंतर का कारण कौन सी वर्षा का प्रकार है? मुंबई और जो पुणे में वर्षा होती है उसका जो मुख्य कारण है वह है पर्वताकार वर्षा। मुंबई तथा पुणे में प्राप्त वर्षा की मात्रा में अंतर का कारण पर्वताकार वर्षा है। पर्वतीय वर्षा में पवन विमुख की तुलना में पवन मुख ढालों पर वृक्ष छाया की काफ़ी अधिक होती है। इसका कारण यह है कि पवन विमुख ढालों में वर्षा कम होती है। जैसे ही मानसून आते हैं तो वह दक्षिणी भारत या नहीं पश्चिमी घाट के घाट से टकराते हैं और मुंबई में तो बारिश होती है, लेकिन उसके दूसरे तरफ जो है महा पुणे, वहाँ पर वर्षा कम होती है। निम्नलिखित में कौन सा एक कार्डियोनियन पहाड़ है? ऑप्शन ए लारेंशियन पर्वत, अरावली पर्वत, पामीर नाट या बैकाल पर्वत। ऑप्शन बी सही है इसके लिए अरावली पर्वत। कार्डेनियन पर्वत पर्वतीकरण से सीरियन एवं डे डेवेनियन काल के पर्वतों को रखा जाता है। भारत की अरावली, सतपुड़ा एवं महादेव इस युग के महत्वपूर्ण पर्वत हैं। अगला प्रश्न देखें, ग्रेटर हिमालय में स्नो लाइन की ऊंचाई पश्चिम में अधिक जबकि पूर्व में कम है, इसकी वजह है पहाड़ों का अधिक ढाल, नमी में अंतर, नॉर्मल लैप्स रेट में अंतर या ऊंचाई में अंतर। इसका जो सही आंसर है वह था ऑप्शन बी। ग्रेटर हिमालय में स्नो लाइन की ऊंचाई पश्चिम में अधिक जबकि पूर्व में कम है, इसकी वजह है नमी में अंतर। काली सिंध नदी निम्न में से किन नदी की सहायक नदी है? Option A Brahmaputra, B Ganga, C Sindhu, D Yamuna, C E Godavari. Option D सही है। यमुना नदी का उद्गम यमुनोत्री हिमनद से होता है। इस नदी की लंबाई तेरह सौ पिचासी किलोमीटर है। यमुना नदी के दाएँ किनारे से चंबल, सिंध, बेतवा, केन नदी मिलती है। पूर्व काल में यह अरावली की पहाड़ियों के पश्चिम से बहती हुई थार मरुस्थल थार मरुस्थल में सरस्वती नदी की सहायक या मुख्य शाखा के रूप में प्रभावित, प्रवाहित होती थी। दिल्ली, मथुरा तथा आगरा इसके तट पर है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि यमुना नदी के तट पर कौन सी नदियाँ हैं? यमुना के तट पर मथुरा, आगरा तथा दिल्ली शहर बसे हुए हैं। अगला प्रश्न देखें, भारत में निम्न में से किस मृदा का विस्तार सर्वाधिक है? भारत में जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र सबसे अधिक है। काली मिट्टी को रेगुर या कपास मृदा भी कहा जाता है। इसे ट्रॉपिकल इसे ट्रॉपिकल चर्नोजम के नाम से भी जाना जाता है। इस मृदा में नाइट्रोजन एवं फास्फोरस जैसे तत्वों की कमी होती है। लोहा, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम इत्यादि की अधिकता पाई जाती है। सामान्यतः कपास, तंबाकू, मूंगफली एवं गन्ने के लिए यह उपयोगी होती है काली मिट्टी। ब्रह्मपुत्र नदी तीस्ता नदी में शामिल होने के बाद किस नाम से जानी जाती है? ब्रह्मपुत्र नदी जब तीस्ता में शामिल होती है तो वह जमुना नाम से जानी जाती है। ब्रह्मपुत्र नदी गारो पहाड़ी के पश्चिम से होकर बांग्लादेश में प्रवेश करती है, जहां जमुना नदी कहते हैं। सिक्किम, पश्चिम बंगाल से होकर प्रवाहित होने वाली तीस्ता नदी बांग्लादेश में जमुना से मिलती है। बांग्लादेश में जमुना नदी पद्मा नदी से मिलने के बाद पद्मा नाम से प्रवाहित होती है। बांग्लादेश के उत्तर पूर्वी पहाड़ी क्षेत्र में आने वाली मेघना नदी पद्मा नदी से मिलती है और ये दोनों का संयुक्त रूप मेघना नदी कहा जाता है। गंगा और ब्रह्मपुत्र का संयुक्त रूप, जिसे पद्मा एवं जमुना नदी कहा जाता है बांग्लादेश में। गारो, खासी एवं जैंतिया पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किसका भाग हैं? यह दक्कन के पठार का भाग है। गारो, खासी एवं जैंतिया दक्कन पठार के भाग हैं। ये दक्कन पठार के लोच से उत्पन्न मालदा गैप से अलग किए गए हैं, जिससे अवसाद भर जाने के कारण यह पश्चिम बंगाल के मैदान का निर्माण किया। अगला प्रश्न देखें, निम्न में कौन सा वितरण में असमानता को दिखाने के लिए सबसे उपयुक्त है? नंबर एक लॉरेंज कर्व, नंबर दो बार ग्राफ, नंबर तीन सर्कल डायग्राम, नंबर चार इसोप्लेथ। इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन डी, जनसंख्या सॉरी दोस्तों, जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन ए। वितरण के असमानता दिखाने के लिए सबसे उपयुक्त लारेज कर्व है। लारेज वक्र की सहायता किसी श्रेणी के अपकिरण का अंकों में मान ज्ञात नहीं होता, फिर भी किसी सहायता से दो या दो से अधिक खंडित अथवा अविच्छिन्न श्रेणियों में अपकिरणित संबंधी अंतरणों को एक दृष्टि से एक दृष्टि में स्पष्ट व स्पष्ट देखा व समझा जा सकता है। अगला प्रश्न है, जनसंख्या वितरण दिखाने के लिए सबसे अच्छा मानचित्र कौन सा होता है? कारोप्लेक्स मानचित्र, शेडिंग मानचित्र, डॉट मानचित्र या आइसोप्लैथ मानचित्र। जो सही आंसर है वो है आइसोप्लैथ मानचित्र है। जनसंख्या वितरण दिखाने के लिए सबसे अच्छा मानचित्र आइसोप्लैथ मानचित्र है। सामान्य रेखा विधि मानचित्र पर किसी वस्तु के समान मूल्य या घनत्व वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा कहलाती हैं क्या? सामान्य रेखा विधि। समताप रेखाएं, समदाब रेखाएं, समवर्षा रेखाएं, समची रेखाएं, समतल रेखाएं तथा समपवन वेग रेखाएं आदि भिन्न भिन्न प्रकार की रेखाएँ होती हैं। अगला प्रश्न है, भारत की जनगणना में भारत के शहरों के कार्यात्मक वर्गीकरण के लिए त्रिगुट आरेख किसने लागू किया? इसके लिए जो राइट आंसर है वह है अशोक मित्रा ने। भारत की जनगणना में भारत के शहरों में कार्यात्मक वर्गीकरण एवं त्रिगुट आरेख अशोक मित्रा ने लागू किया। भारत में प्रथम नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में मानी जाती है। इसके बाद आज तक नियमित रूप से प्रत्येक दस वर्ष बाद इसे संपन्न कराया जा रहा है। वर्ष अठारह सौ बहत्तर से अब तक कुल चौदह बार जनगणना कराई जा चुकी है तथा स्वाधीन भारत में छः बार जनगणना संपन्न हुई है। 2011 की जनगणना भारत की पंद्रहवीं तथा स्वतंत्र भारत की स्वतंत्र भारत की सातवीं अखिल भारतीय जनगणना है। स्टैंडर्ड जनगणना परिभाषा किसके अनुसार एक मामूली श्रमिक वो है जो कम से कम डॉट डॉट काम करता है। इसके अनुसार वह है जो एक सौ तिरासी दिन काम करता है वह स्टैंडर्ड जनगणना परिभाषा के अनुसार एक श्रमिक है। मतलब स्टैंडर्ड जनगणना परिभाषा के अनुसार मामूली श्रमिक वो है जो कम से कम एक सौ तिरासी दिनों तक काम करता है वर्ष में। अगला प्रश्न देखें 190 प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है? बोमडिला दर्रा क्या है? अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश को उत्तरी पश्चिम भाग में स्थित है। इस दर्रे से लोग तवांग घाटी तिब्बत तक के मार्ग तक जाते हैं। बनिहाल दर्रा जवाहर सुरंग स्थित है। इस दर्रे से होकर लोग श्रीनगर मार्ग को जाते हैं जम्मू कश्मीर से। अगला प्रश्न देखें कि चतुर्थक तंत्र शैल निम्न में से किसमें नहीं पाए जाते हैं? ऑप्शन ए थार मरुस्थल, ऑप्शन बी कच्छ रक्कारन, ऑप्शन सी मध्य गंगा के मैदान, डी कश्मीर, ई कर्नाटक। इसका जो सही आंसर है मध्य गंगा मैदान में नहीं पाए जाते हैं चतुर्थक तंत्र शैल। चतुर्थक क्रम की चट्टानें संरचना सिंधु एवं गंगा के मैदानों में पाई जाती है। मध्य एवं ऊपरी प्लीस्टोसीन काल में पुरानी जलोढ़ मृदा का निर्माण हुआ और जिसे बांगर के नाम से जाना जाता है। बांगर मतलब जहाँ पर बाढ़ का पानी नहीं जाता है, जहाँ पर नवीन जलोढ़ होती है उसे मृदा का निर्माण प्लिस्टो प्लिस्टोस्टोनिसीन प्लिस्टोसीन काल के अंत में प्रारंभ हुआ। यह वर्तमान में होलोसीन काल में भी जारी है। इसे खादर के नाम से जाना जाता है। खादर जलोढ़ वाला क्षेत्र, बांगर जहाँ पर बाढ़ का पानी नहीं जाता है। कर्नाटक के धारवाड़ क्रम धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। धारवाड़ क्रम की चट्टानें अर्कियन क्रम के प्राथमिक चट्टानों के अपरदन एवं निक्षेपण से निर्मित चट्टानें हैं। देश की लगभग सभी प्रमुख धातुएँ सोना, मैगजीन, लोहा तथा क्रोमियम इत्यादि इसी चट्टानों में मिलते हैं। अगला प्रश्न, जम्मू एवं कश्मीर में कौन सी नदी प्रवाहित होती है? झेलम, चेनाब, सिंध या नुब्रा? सिंधु नदी जम्मू एवं कश्मीर में प्रवाहित होती है। सिंधु सिंधु नदी का आ, का उद्गम मानसरोवर झील के निकट से उद्गम होता है। इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ गिलगित, श्योक, शिगर, जास्कर तथा हार हारनेल हैं। सिंधु नदी पर्वतीय सहायक नदियाँ गिलगित, श्योक और सिंध जैसे, जबकि मैदानी सहायक नदियाँ झेलम, रावी, चेनाब, सतलज व ब्यास है। अगला प्रश्न देखें, निम्नलिखित में से कौन भारत के संबंध में सही नहीं है? लाल मृदा में लौह प्रचुर मात्रा पाया जाता है पाया जाता है। काली मृदा में फास्फोरस, नाइट्रोजन और जैविक पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ये ऑप्शन गलत है। जलोढ़ मृदा में पोटास पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, लेकिन इसमें फास्फोरस काफ़ी कम होता है। लाल मृदा दलहन एवं मोटे अनाजों के पैदावार के लिए उपयुक्त है। व्याख्या देखें इसकी। काली मृदा को रेगुर मृदा भी कहा जाता है। काली मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस जैसे तत्वों की कमी, लोहा, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम इत्यादि की अधिकता होती है। जबकि सामान्यतः कपास, तंबाकू, मूंगफली, गन्ना के लिए यह उपयोगी है। दक्कन ट्रैप के अपक्षय तथा अपरदन के कारण इसका निर्माण हुआ है। इस मृदा का विस्तार महाराष्ट्र पठार वाले क्षेत्र पर अधिक विकसित हुई है। अगला प्रश्न है, बर्किंघम नहर किस राज्य में स्थित है? बर्किंघम नहर तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य में स्थित है। आइए दोस्तों अगला प्रश्न देखें। प्रश्न नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी व्याख्या एक सौ चौरानवे की। बर्किंघम नहर तमिलनाडु राज्य में अवस्थित है। यह भारत की प्राचीन नहरों में एक है। इसकी मुख्य इसका मुख्य उद्देश्य परिवहन है, न कि सिंचाई। हीराकुंड परियोजना एक नदी की धारा को नियंत्रित करती है, वह नदी है महानदी। हीराकुंड परियोजना एक नदी की धारा को नियंत्रित करती है, महानदी या नहीं, महानदी पर हीराकुंड बांध बना हुआ है। परियोजना उड़ीसा राज्य में स्थापित की गई है। यह विश्व का सबसे बड़ा मुख्य धारा वाला बांध है, जिसकी लंबाई चार दशमलव आठ किमी है। प्रश्न नंबर एक सौ छियानवे, भारत में उत्खनन भूमि स्थलाकृतियों का उदाहरण है यह। यह चंबा घाटी में है। चंबल घाटी, चंबल घाटी भी कहीं पर हो सकता है, चंबा घाटी या चंबल घाटी।
चंबल घाटी में भारत के उत्खात भूमि स्थलाकृतियों का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सिंधु की एक सहायक नदी नहीं है? झेलम, सतलज, चेनाब, इंद्रावती। इंद्रावती सिंधु की सहायक नदी नहीं है। तिब्बत के मानसरोवर झील के पास से सिंधु नदी निकलती है। अपने स्रोत के पश्चिम, उत्तर पश्चिम दिशा में लगभग 300 किलोमीटर की दूरी तक बहने के पश्चात जम्मू तथा कश्मीर के भारतीय क्षेत्र में प्रवेश करती है। लद्दाख तथा गिलगित में बहते हुए एटक के निकट पर्वतीय क्षेत्र से बाहर निकलती है। इसकी प्रसिद्ध सहायक नदियाँ सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब तथा झेलम मिलकर पंचनद बनाती हैं। अगला प्रश्न है, कौन नदी अरब सागर में गिरती है? कावेरी, कृष्णा, गोदावरी, नर्मदा। इस पर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक नामक पहाड़ी से निकलकर भड़ौच के निकट अरब सागर में खंपात, अरब सागर की खंपात की खाड़ी में गिरती है। अरब सागर में खंपात की खाड़ी में गिरती है और कुल लंबाई इसकी तेरह सौ दस किलोमीटर तथा इसका अपोहन नौ अट्ठानवे हज़ार सात सौ छियानवे वर्ग किमी है। यह उत्तर में विंध्याचल तथा सतपुड़ा पर्वत, इसके उत्तर में विंध्याचल तथा सतपुड़ा पर्वत है। इस नदी के रास्ते में मध्य प्रदेश में संगमरमर के शैल आते हैं, जिन पर बहती हुई नर्मदा नदी बहुत ही सुंदर दृश्य प्रस्तुत करती है। आज का आखिरी प्रश्न दोस्तों, सिंचाई पद्धति है इनमें से समुद्री मैदान, उत्तरी मैदान, दक्षिणी पठार या पतझड़ी वन। दक्षिणी पठार इसका सही आंसर है। प्रायद्वीप भारत में सिंचाई का प्रमुख साधन टैंक या तालाब है। तालाब द्वारा सर्वाधिक सिंचाई तमिलनाडु में की जाती है। वर्तमान समय में भारत की कुल सिंचित भूमि सैंतीस दशमलव सैंतीस दशमलव सैंतीस प्रतिशत बड़ी एवं मध्यम सिंचाई परियोजना के अधीन एवं तिरसठ प्रतिशत छोटी सिंचाई परियोजना के अंतर्गत आती है। दोस्तों, ये आज के प्रश्न थे। एक सौ निन्यानवे प्रश्न तक हम पहुँचे हैं। इसमें लगभग पंद्रह सौ प्रश्न ऐसे हैं भारत के भूगोल से जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। ये वो सारे प्रश्न हैं। आप देख रहे होंगे कि प्रत्येक प्रश्न किसी न किसी परीक्षा में पूछा गया है और कई बार पूछा गया है। आपका रिवाइज हो जाए इसकी उद्देश्य से यह वीडियो बनाई जा रही है। अगर आपको वीडियो में कुछ भी थोड़ा भी अगर कुछ अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और अपने साथियों के साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, क्योंकि आप तो करेंगे ही, साथ में अपने साथियों से भी सब्सक्राइब करवाकर।
आप हमारे इस उद्देश्य को और सफल बनाएंगे। जय हिंद, जय भारत।